मलपुरा के कराहा के पास वाल्मीकि समाज के दो लोगों के साथ हुई लूट की घटना को थाना मलपुरा पुलिस दर्ज करने को तैयार नहीं। पीड़ित ने अपर आयुक्त पुलिस केशव कुमार चौधरी से शिकायत की। अपर आयुक्त ने सीओ को जाँच सौंपी है।
पंजाब के रहने वाले नीरज अपने चचेरे भाई पवन के साथ रात्रि लगभग 12 बजे शादी समारोह से लौट रहे थे। मोड़ पर कुछ लोगों ने रोककर मारपीट कर दी। नीरज का आरोप है कि नेपाली और उसके साथियों ने उसकी आधी चेन तोड़ ली और उसका मोबाइल और उसके भाई का मोबाइल लूट ले गए। यह घटना 14 दिसंबर की बताई जा रही है। 15 दिसंबर को जब थाने पहुंचकर शिकायत की गई तो पुलिस ने लूट का मुकदमा दर्ज नहीं किया।
जैसे हम करा रहे थे शादी में से रात को लौट रहे थे बारह के समथिंग तो आगे ना गुंडे वगैरह से मतलब गाड़ी लगाकर रोड पर खड़े हुए थे। तो हम लोग दोनों भाई निकल के जा रहे थे तो हमें मतलब गाली वाली देने लग गए। हम तो जी मेरे चाचा का लड़का है।
नहीं ये आपके सगे भाई हैं?
जी तो उन लोगों ने हम लोगों को गाली वाली दी है हम लोगों को और हम लोगों लात मारी बाइक में मारी में हम दोनों भाई गिर गए थे तो हम लोगों में मारपीट करने स्टार्ट हो गए जी। तो मेरे हाथ में मतलब चैन थी मेरे तो उन्होंने वो छीन ली और मेरे सर पे पत्थर मारा पर जोड़ का तो मेरा तो वहीं पे बेहोश सा हो गया था मैं। तो उसके बाद मेरे वॉलेट था, मेरे बाइक को पिटाई लगाई और हमको पिटाई लगाई और मेरी गाड़ी थी वो तोड़ दी और हमारे पास दो फ़ोन थे, उन्होंने वो छुड़ा के ले गए।
नहीं तुम्हारे फ़ोन थे या भाई का?
जी, एक मेरा था, एक मेरे भाई का था।
पवन का कहना है कि लूट करने वालों को वह पहचानता है। पवन का आरोप है कि आरोपियों ने उनको जाति सूचक शब्द भी कहे। जब आरोपियों का विरोध किया तो उन्होंने मारपीट कर दी। आरोपी अपराधी प्रवृत्ति के हैं। थाना मलपुरा में जब दोनों भाई मुकदमे दर्ज कराने पहुँचे तो पुलिस ने मारपीट की घटना कहकर भगा दिया।
हाँ तो उस टाइम पे हम आ रहे थे तो ये फिर मैंने उनको बताया पहचान उनमें से दो लोगों को मैंने पहचान लिया था। एक था उसमें से नेपाली और एक था राहुल। तो मैंने दो लोगों को पहचान लिया था। फिर मैंने उनको बताया कि मैं ऐसे करके बसिया गाँव का हूँ, ऐसे वाल्मीकि करके तो उन्होंने फिर एकदम से गाली दे के तू ऐसे बुलेट पे चलेगा हमारे सामने और ये सब चीज़ें करके मारपीट लगाई। और यही बताते रहे। फिर मैंने फ़ोन करने की कोशिश भी की थी एक सौ बारह पे तो फ़ोन मेरा छिना लिया था तो मैं फ़ोन भी नहीं कर पाया था उस टाइम पे। तो घर पुलिस को सूचना हम पंद्रह तारीख को सुबह गए थे थाने में तो एप्लीकेशन लिख के हमने दी थी तो वो उन्होंने अभी तक कोई कार्रवाई उस पर की नहीं है।
नहीं तो पुलिस को कब सूचना दी पुलिस को?
थाना प्रभारी मलपुरा का कहना है कि दोनों लोगों के बीच लूट की घटना नहीं, मारपीट हुई थी। क्षेत्राधिकारी अछनेरा ने भी लूट की घटना को स्वीकार नहीं किया। थाने से न्याय न मिलने पर दोनों पीड़ित भाई अपने साथियों के साथ अपर आयुक्त पुलिस केशव कुमार चौधरी से शिकायत करने पहुँचे। दोनों पीड़ित भाइयों को भरोसा है कि उनका लूट का मुकदमा दर्ज होगा। सी न्यूज के लिए मनीष जैन की रिपोर्ट।